यह बिहार है और बिहार का भभुआ जिले का बघौता का यह न्यू प्राथमिक विद्यालय है, जिसकी हकीकत यह है कि बच्चे इंतज़ार करते हैं और गुरुजी लोग बाहर ना जाने कौन सा काम कर रहे हैं। हो सकता है वो कागजी कार्रवाई में किसी और जगह व्यस्त हों। नीतीश सरकार, उनके मंत्री, विधायक, प्रधान, इनको कोई फिक्र नहीं है कि वो आकर के इन बच्चों के साथ, उनके साथ होने वाले इस तरीके के अनदेखेपन को और इन मास्टरों के गैर हाजिर रहने पर या समय पर ना आने पर सवालिया निशान उठा सकें, क्योंकि सरकार का आदेश है कि कोई भी पत्रकार किसी विद्यालय में प्रवेश नहीं कर सकता, क्योंकि अगर वो प्रवेश कर जाएगा तो पोल पट्टी खुल जाएगी। नमस्कार, मैं विजय, आप देख रहे हैं Local न्यूज़ of India, गांव की गूंज दिल्ली तक। साथ ही RAM IKABAL ने यह पूरी की पूरी रिपोर्ट भेजी है और इस रिपोर्ट के सहारे सिर्फ यह बताने की कोशिश की है कि नीतीश कुमार के शिक्षा महकमे में कार्य करने वाली यह अध्यापिका और इनके सहयोगी ढेले भर की फिक्र नहीं करते कि बच्चों का भविष्य गर्त में जा रहा है या उनका पढ़ाने का अपना नैतिक धर्म है, क्योंकि जिस तमीज़ और बाकी चीज़ों से लापरवाही से वो जवाब दे रही हैं, वो अपने आप में सवालिया निशान उठाता है कि या तो उनके ऊपर कोई अधिकारी काम करने वाला नहीं है या अधिकारियों को इतनी समझ नहीं है कि उनकी जिम्मेदारी क्या है। बहरहाल आप इन बच्चों को देखिए और समझने का प्रयास कीजिए कि क्या इन्हीं बच्चों के साथ इस तरीके के दुर्व्यवहार, अनदेखी और इनको ना पढ़ाकर आप नया इंडिया बना पाएंगे। अगर ऐसा भारत बनना है तो आप यकीन मानिए कि हम सोने की चिड़िया, आत्मसम्मान, आत्मनिर्भर भारत की बजाय बेरोजगार भारत बनाने की तरफ सीधे बढ़ रहे हैं और अनपढ़ भारत भी होगा। देखिए साथी RAM IKABAL की पूरी रिपोर्ट।
नमस्कार, मैं RAM IKABAL, आप देख रहे हैं Local न्यूज़ of India, गांव की गूंज दिल्ली से। मैं पत्रकार राम RAM IKABAL YADAV अपने ग्राम बघौता, पोस्ट कोलुआ, थाना धौरा, जिला कैमूर, भभुआ में मैं पहुंचा हूं, जो कि मेरा गांव बघौता है सर। यहाँ की बच्चे त्राही त्राही मचे हुए हैं। ये न्यू प्राथमिक विद्यालय बघौता, अंचल कोड विद्यालय कोड है दस इकतीस जीरो तीन तेरह जीरो तेरह एक सौ एक, जिसमें कि यहाँ के इतने बच्चे, इतनी आबादी के बीच में इतने बच्चे यहाँ आ कर के खड़े हैं, जो कि यहाँ के शिक्षा दिक्षा देने वाले कोई भी यहाँ मास्टर उपस्थित नहीं है। ए बाबू तुम इधर आओ, तुम लोगों से मैं बात कर, करना चाहूँगा। यहाँ कितने मास्टर हैं बाबू?
तीन मास्टर हैं। तो तीन मास्टर में ये, ये- यहाँ डेली तीन मास्टर आते हैं? नहीं आते हैं। एक दिन ये आएँगे, एक दिन तीन मास्टर में एक दिन ये आते हैं, एक दिन वो आते हैं, आ, एक दिन वो आते हैं। तो आ, आप लोग के मास्टर का नाम क्या होगा?
मनोज रिज्जू कुमारी।
रिंजू कुमारी। तो इतने लोगों के मास्टर के बीच में, अच्छा ये बताइए कि आप लोग खाना डेली मिलता है?
नहीं। कभी कभी छुट्टी हो जाता है नहीं मिलता।
अच्छा खाना में आप लोग का का मिलता है?
दाल चावल सब्ज़ी खिचड़ी चोखा।
तो कभी कभी मिलता है ना?
जी।
तो इस दुनिया के ज़माने से मैं पूछूँगा, इतने बच्चों का भविष्य कहाँ जा रहा है?
कभी कभी
आप जरा सा गौर करिएगा, एक सेकंड एक पल के लिए विचार करिएगा कि इतने इतने बच्चों का भविष्य कहाँ जाएगा। ये सब बच्चे पढ़ने के लिए, माता पिता यहाँ पढ़ने के लिए पहुँचे हैं। दस बज के चौबीस मिनट छः सेकंड हो रहे हैं मेरे घड़ी में, और यहाँ साढ़े दस बजे तक कोई मास्टर उपस्थित नहीं है। इस हमारे सरकारी विद्यालय में कोई मास्टर उपस्थित नहीं है, जो कि यहाँ के बच्चों का भविष्य कहाँ जाएगा, थोड़ा ध्यान दीजिएगा। तो, तो ये ये बताओ बाबू कि एक ही लोग मास्टर आते हैं तो आप लोग कभी प्रश्न नहीं करते हो कि यहाँ क्यों एक ही आप लोग सर जाते हैं?
नहीं। नहीं।
नहीं पूछते हैं। आप लोग को मारते मारते हैं कि नहीं?
मारते हैं।
मारते हैं पूछने के बाद। ठीक है तो अच्छा फिर आपसे अग, अगली एपिसोड में मिलेंगे, तब तक के लिए कोई दिक्कत नहीं है। आप लोग थोड़ा सा छाँव में बैठ जाओ और मैं सर से बात करता हूँ। सर क्या जवाब देते हैं? Thank you. नमस्कार, आदाब, प्रणाम। मैं RAM IKABAL इतने बच्चों के बीच में बात करूँगा अगली एपिसोड में। नमस्कार, आदाब, प्रणाम, सलाम। नमस्कार, मैं अपने गांव बघौता में आया हूँ। यहाँ पे जो यहाँ की हेड मास्टर रिंजू देवी हैं, उनसे मैं बात करता हूँ। तो मैडम जी, आपने इतना लेट से क्यों आती हैं? यहाँ कोई मास्टर नहीं रहता है, ऐसा क्यों होता है?
अब तो समय से क्यों नहीं, हमको क्या पता है अभी।
यहाँ यहाँ सिर्फ आप ही हैं कि और कोई भी मास्टर हैं?
और मास्टर है।
और मास्टर हैं तो यहाँ दो लोग नहीं आए हैं। यहाँ पे पंचायत समिति का।
आप ही बताइए, आप कहाँ के हैं, ये बताइए।
हमारा गांव बघौता है।
तो
यहाँ पे कितने मास्टर हैं?
फ़ोटो क्यों खींच रहे हैं?
सर हमको ये ये सिस्टम आगे तक पहुँचाना है ताकि हमारे गांव का भविष्य जा रहा है। यहाँ बच्चे पढ़ने के लिए भेजे जाते हैं।
आप ही के भविष्य नहीं जा रहा है, सबका भविष्य जा रहा है।
नहीं, सबका जा रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हमारे गांव का भविष्य जा रहा है पर्सनल में। तो मैं आपसे चाहूँगा कि यहाँ कितने मास्टर हैं?
जाकर गाँव में पूछिए, जब गाँव के हैं, अब आप ही नहीं जाने तो हमको क्या पता है?
नहीं, मैं आपके मुखारबिंद जानना चाहता हूँ।
हमको क्या पता है?
आपको नहीं पता है कि यहाँ कितने मास्टर हैं?
गाँव के जब बानी जब पता नहीं है तो हमका बता सकीला।
तो आप ये बताएं कि मतलब इतना लेट से आती हैं, बच्चों को भरपूर खाना नहीं मिलता है, हर रोज़ बच्चे आपकी गवाही कर रहे हैं कि यहाँ कितने दिन, आप ये बोल कर जाती हैं कि बच्चे कि कल तुम ग्यारह बजे तक, बारह बजे तक आप लोग वेट करिएगा, हम आएंगे। बच्चों को बुलाएं, बच्चे प्रमाण देंगे।
बच्चे का कही हम बच्चे तो बहुत कुछ कही हैं। गाँव के बाना आप।
सिखा पढ़ा के ओके कइले बानी और का कइले बानी?
उन लोगों से बात कर लीजिए, बच्चे बताएँगे ना कि हम सिखाए हैं कि आप सिखाए हैं। जरा ध्यान दीजिए, इस गाँव की महिमा जा रही है।
हाँ तो गाँव के बानी तो लइका कौन के भाषा बोली आपको आदमी अइहन तो भाषा बोली आदमी कौन मुँह कोई रोकले बा।
नहीं, रोकने की बात नहीं है, थोड़ा सा इस गाँव के भविष्य के बारे में आप सोचिए, जरा विचार करिए, यहाँ भविष्य जा रही है। अच्छा ये ये बताइए कि आप इस गाँव के भविष्य के, के बारे में क्या कहना चाहेंगे? आप नहीं बोल पाएँगे, हम समझ रहे हैं, ठीक है, कोई बात नहीं।